Hi everyone, welcome to our YouTube channel. आज मैं आपको Centrifugal Pump का केसिंग कवर बताने जा रहा हूँ कि कैसे बनते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन में, ये Centrifugal Pump का केसिंग कवर है। तो ये दोनों पार्ट हो गया। पिछले वीडियो में मैंने यहाँ पे Base Frame बनाया था। यहाँ मैं स्टार्ट कर रहा हूँ Centrifugal Pump जो है उसका केसिंग कवर बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे Centrifugal Pump के केसिंग कवर मैं ऐड करूँगा। तो क्रिएट न्यू, इसमें कंपोनेंट बनाएंगे पंप केसिंग के लिए, और मैं ओके कर दिया। पंप केसिंग एक असेंबली है, सब असेंबली है। तो यहाँ पे मैं मेक डिस्प्ले पार्ट जाऊँगा और यहाँ पंप केसिंग बनाऊंगा। तो इसके लिए मुझे स्केच इन्वायरमेंट में जाना है और यहाँ मैं एक स्केच ड्रॉ कर रहा हूँ। वो स्केच जो होगा वो हमारा 32 का होगा। अब टोटल स्केच हम ड्रॉ कर देते हैं, उसके बाद आप देख के इसी तरीका से आप ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक स्केच ड्रॉ किया है और स्केच जो है वो सेंटर पॉइंट से 32 ऊपर जाके और फिर यहाँ से स्केच ड्रॉ हुआ है। तो इसको मैं सेट रेफरेंस में कन्वर्ट कर दूंगा। आप देख के ऐसे ही ड्रॉ कर सकते हैं। हर एक डायमेंशन दिया हुआ है। सेंटर लाइन से 32 ऊपर गए, फिर ये 116 का ड्रॉ किए, फिर यहाँ 20, ये ऐसे करके पूरी की पूरी स्केच ड्रॉ है। आप इसको वीडियो पॉज करके आप सेम ड्रॉ कर सकते हैं, प्रत्येक एक डायमेंशन दिया। यहाँ जो है पैरेलल है 7 का, तो ये डायमेंशन अपने आप आ जाएगा। स्केच ड्रॉ करने के बाद आप क्या करेंगे, फिनिश स्केच कर देंगे। फिनिश स्केच के बाद आप यहाँ पे एक्सट्रूड कमांड यूज करेंगे और पूरी ये स्केच को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद वेक्टर जो है वो हमारा वाई हो जाएगा और यहाँ 360 डिग्री दे देंगे। अब इस पे रेडियस लगाएंगे। रेडियस लगाएंगे, क्यों लगाएंगे रेडियस? यहाँ पे स्केच को हाइड कर दिए और यहाँ कोऑर्डिनेट को भी हाइड कर दिए। कंट्रोल जे, यहाँ पे मीडियम ब्लू 139 का आ, कलर सेलेक्ट कर लिया और ओके कर दिया। अब इसमें रेडियस लगाएंगे केसिंग बनाने के लिए, और बाद में जब पूरी कंप्लीट हो जाएगी तो मैं रेडियस लगा दूंगा। आप स्केच में भी ड्रॉ कर सकते हैं रेडियस, लेकिन वहाँ थोड़ा दिक्कत होती है, तो हम हमेशा करते हैं रेडियस जो है थ्री डी मॉडलिंग में कोशिश करते हैं देने के लिए। मैं यहाँ मॉडल में एक रेडियस देना चाहूँगा, तो मैं सबसे पहले एक रेडियस के लिए हम एडिट विथ रोल बैक में जाते हैं और रोल बैक में जाने के बाद यहाँ फिलर टूल यूज करेंगे और यहाँ एट का मैं रेडियस दे दूँगा, फिर फिनिश स्केच कर दूँगा। बाकी मैं रेडियस बाहर से मैं दूंगा। सेकंड में मैं यहाँ पे होल सेकंड में मैं यहाँ पे होल यूज करूँगा। यहाँ पे होल, तो सबसे पहले हम होल कमांड यूज करते हैं और यहाँ पे मैं एक प्लेन सेलेक्ट किया और प्लेन सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे यहाँ पे मुझे वर्टिकल से मुझे देना है डिग्री पे। तो डिग्री पे देने के लिए सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ये लाइन का जो लेंथ होगा ये 125 बाई टू क्यों होगा, क्योंकि हमें इतना ही पे रेडियस देना है। पीसीडी जो होगा हमारा 125 का होगा और ये जो लाइन होगा इसको कन्वर्ट कर देंगे रेफरेंस लाइन में और इसका जो डिग्री देंगे हम ये 45 डिग्री पे दे देंगे। अब मुझे यहाँ पे एक पॉइंट दे देना होगा। एक पॉइंट देने के बाद ये 18 का मुझे रेड डाया चाहिए, तो मैं यहाँ पे 18 का यहाँ पे थ्रो होल नहीं होगा, अनटिल नेक्स्ट होगा, मतलब सिर्फ मुझे इसी के अंदर देना है होल। तो ये देखिए सिर्फ मुझे एक के अंदर होल देना है, तो यहाँ पे अनटिल नेक्स्ट होगा। अब यहाँ पे पैटर्न कर देंगे। पैटर्न करने के लिए मुझे यहाँ पैटर्न करने के लिए यहाँ पे मैंने वेक्टर दे दिया एक्सिस के अराउंड और यहाँ स्पेसिफाई पॉइंट में सेंटर पॉइंट दे दिया और यहाँ पे फोर दे दिया। अब मैं यहाँ पे एक प्लेन सेलेक्ट कर रहा हूँ। ये प्लेन जो होगा यहाँ डटम प्लेन जो होगा यहाँ सेंटर से नीचे आएगा हमारा 110 एम एम, यहाँ one zero fifteen M M कर दे रहा हूँ। उसके बाद मुझे एक एक्सट्रूड यहाँ पे करना है। एक्सट्रूड जो करूँगा यहाँ मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ करूँगा थ्री पॉइंट से, और थ्री पॉइंट से एक रेक्टेंगल ड्रॉ करने का मतलब हुआ यहाँ पे जो ये होगा मेरा सिक्सटीन का होगा और रेक्टेंगल का जो लेंथ होगा वन नाइन ज़ीरो होगा और विड्थ जो होगा वन हंड्रेड टेन होगा।
अब मुझे मेक सिमेट्रिक करना है तो ये दोनों को सेलेक्ट करेंगे और सेंटर पॉइंट हमारा ये दे देंगे, तो ये हमारा मेक सिमेट्रिक हो जाएगा, फुल्ली कांस्टेंट हो गया। अब मुझे इसको एक्सट्रूड करेंगे टेन एम एम हाइट के तरफ, ऊपर के तरफ, तो ये टेन मेरा हाइट मेरा ड्रॉ हो गया। और मुझे यहाँ पे मीडियम ब्लू 139 सेलेक्ट कर लिया कलर। अब मुझे यहाँ पे हंड्रेड एम एम का अगर मैं बात करूँ, यहाँ से 50 आगे बढ़ के हंड्रेड एम एम का मुझे कट लगाना है, तो यहाँ से मेरे को 50 और ये 90 के कट लगाना है, 90 एम एम का, 90 एम एम, और ये जो होगा हमारा 15 एम एम का होगा। और मैं इसको यहाँ पे सब्सट्रैक्ट करूँगा, थ्रो होल करूँगा, यहाँ पे थ्रो होल कर दूंगा। ये दो पार्ट में हो गया। अब मुझे यहाँ पे एक प्लेन में यूज करूँगा, इस प्लेन का नाम रखेंगे बाइसेक्टर। ये बाइसेक्टर में बीचों बीच एक प्लेन क्रिएट हो जाएगा और टॉप में चला जाएगा। इस पे मैं स्केच बनाऊंगा बाइसेक्टर प्लेन पे, मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे बनाऊंगा। यहाँ पे स्केच को मैं प्रोजेक्ट करने जा रहा हूँ, इस लाइन को प्रोजेक्ट कर दिया और यहाँ कर दिया प्रोजेक्ट, इस लाइन को भी प्रोजेक्ट कर दिया और यहाँ भी कर दिया प्रोजेक्ट। अब इसको मैं रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट कर दूंगा। यहाँ से 15, यहाँ से 15 जो मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँगा, ये 15 मैं रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट करके स्टार्टिंग का 15 हमें रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट करना है, ये बात याद रखना है। स्टार्टिंग का जो 15 होगा वो मुझे रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट करना है, तो ये स्टार्टिंग का जो 15 होगा वो मैं रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट कर दिया। अब ये लाइन यहाँ से मुझे वर्टिकल जाना है, वर्टिकल जाना है और मुझे यहाँ भी वर्टिकल जाना है, यहाँ भी मुझे वर्टिकल जाना है। अब मुझे यहाँ पे देखना है कि इस फेस पे टच कर रहा है, तो मुझे इस फेस को क्या करना होगा, प्रोजेक्ट करना होगा। कौन से फेस को? इंटरनल फेस को प्रोजेक्ट करना होगा। इंटरनल फेस को प्रोजेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ और इस पे किसी भी एक कर्व को प्रोजेक्ट कर देंगे। जैसे प्रोजेक्ट करेंगे तो एक पूरी एक लाइन प्रोजेक्ट हो जाती है। इसको मैं रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट कर दूंगा। आर्क ड्रॉ करता हूँ और मुझे इसी लाइन पे ड्रॉ करना है। एक लाइन पे मैं आर्क ड्रॉ कर दिया। अब रेफरेंस लाइन जो है उसको मैं अब यहाँ पे देखिए, इसको मैं एक्सटेंड कर दिया और इधर भी मैं एक्सटेंड कर दिया। अब यहाँ दोनों कॉर्नर जो है उसको मैं कट कर दिया। कट करने के बाद यहाँ भी एक पॉइंट बन रहा है, इसको मैं डिलीट कर दिया। और ये रेडियस जो होगा हमारा 85 का होगा, ये 85 का। अब मुझे इसका 15 का एक क्लोज लूप बन गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक क्लोज लूप बन गया है। मैं आपको यहाँ दिखा सकता हूँ, यहाँ एक क्लोज लूप बना हुआ है और क्लोज लूप आप मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए एक क्लोज लूप है। यहाँ यूनाइट कमांड यूज करेंगे, बॉडी में सेलेक्ट करेंगे, यूनाइट कमांड यूज करेंगे और पूरा एक क्लोज लूप हो गया। और ये जो होगा हमारा सिमेट्रिक होगा 7.5 का। अब मुझे यहाँ पे थोड़ा सा एडिट करना हम चाहते हैं, तो एडिट कैसे करेंगे, ये जो लाइन है इस लाइन को मैं यहाँ से जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ से मैं आ गया 25 और 25 के बाद यहाँ डिग्री पे आ गया। ये जो डिग्री जो होगा हमारा 150 का डिग्री पे, और मैं सेम यही चीज़ अपोजिट साइड में भी चाहता हूँ कि ऐसे ही हमारा स्केच बने। इस लाइन को हम रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट कर देते हैं और ये जो है स्केच यहाँ पे मैं सेम इस लाइन को इस लाइन को पहले हाइड कर देते हैं, कंट्रोल बी, इस लाइन को हाइड कर दिया। अब मुझे यहाँ मिरर कर्व लगाना है, मिरर कर्व सेंटर लाइन हम इसको सेलेक्ट कर लिए और ये दोनों कर्व को मैं इधर प्रोजेक्ट कर दिया। अब इसको कंट्रोल बी और यहाँ पे जो स्केच है ये इसको मैं हाइड कर दिया। बाद फिनिश स्केच करते हैं और देखते हैं इस टाइप के मेरा यहाँ सपोर्ट बन गया। अब मुझे सपोर्ट पे यहाँ पे मुझे एक और कमांड यूज करना है। यहाँ एक्सट्रूड में जाएंगे और यहाँ पे मैं फिर से प्रोजेक्ट करूँगा। मुझे प्रोजेक्ट कर्व चाहिए, तो प्रोजेक्ट कर्व के लिए मुझे क्या क्या चाहिए, तो यहाँ प्रोजेक्ट कर्व पे क्लिक किया और यहाँ पे सिंगल लाइन, इस दोनों को सिलेक्ट कर लिए और इसको सिलेक्ट कर लिया, तीनों को तीनों को रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट करते हैं। तीनों को रेफरेंस लाइन में कन्वर्ट करने के बाद मैं स्केच करता हूँ इस पे, तो यहाँ से यहाँ आ गया, फिर ये, और फिर मैं यहाँ आ गया। इसको मैं 15 कर देता हूँ। 15 करने के बाद मुझे यहाँ मैं यहाँ से इसके पैरेलल में जाता हूँ 25, और 25 के बाद मैं यहाँ पे इसके पैरेलल जा रहा हूँ, ये दोनों का पैरेलल होगा। यहाँ मैं 150 डिग्री दे दिया और यहाँ पे मैं टच कराने की कोशिश करूँगा। यहाँ देखिए टच करने के बाद ये हमारा इंटरनल होना चाहिए। देखते हैं इंटरनल ये बॉडी में गया कि नहीं। अभी बॉडी से मुझे ऐसा लग रहा है कि बाहर है, मैं यहाँ 45 कर दिया, देखते हैं मुझे कि बॉडी के अंदर ये चला गया होगा। अब मैं इसको मिरर कर देता हूँ, मिरर कमांड यूज करता हूँ। तो यहाँ पे मिरर कर्व और यहाँ सेंटर पॉइंट सेलेक्ट किया और मिरर के लिए मुझे ये मिरर यूज कर दिया। अब मुझे इसको एक्सट्रूड करना है और एक्सट्रूड जो करेंगे वो यूनाइट बॉडी करेंगे और यूनाइट बॉडी होने के चलते यहाँ पे सिमेट्रिक यूज करेंगे और सिमेट्रिक में यहाँ 15 का सिमेट्रिक यूज करेंगे और देखते हैं यूनाइट में ये हमारा हो गया टोटल कंप्लीट। तो यहाँ 15 का नहीं होगा, यहाँ 15 से माइनस करके देखेंगे कितना माइनस करते हैं, तो चलिए देखते हैं। यहाँ माइनस कर दिया 1.4192, तो 1.4192 जो है एक तरफ माइनस करना है, तो एक तरफ माइनस करना है तो चलिए इसको करते हैं, सिमेट्रिक नहीं यूज करते हैं और इसको यूज करते हैं दोनों तरफ 15 15, यहाँ 1.41 माइनस कर लेते हैं। तो ये हमारा देखिए ये हमारा मॉडल मिल गया। अब मुझे यहाँ स्लॉट बनाना है, तो स्लॉट के लिए भी हम एक्सट्रूड कमांड यूज कर रहे हैं और यहाँ स्लॉट बना रहे हैं। यहाँ रेक्टेंगल और ये दोनों तरफ यूज करके इधर आ गया। यहाँ हमारा 16 हो जाएगा और 16 के बाद इधर हमारा 20 हो जाएगा। 20 होने के बाद ये 50 है तो 50 में 16 निकल गया 34, तो 34 का दो पार्ट में 7.5 ये हो गया। अब 20 जो होगा, 20 के बाद में हमारा एक रेडियस भी लगेगा। कितने का रेडियस होगा? 8 का, 8 का रेडियस होगा और ये लाइन हमारा एक्सट्रूड हो जाएगा। अब मुझे इसको एक्सट्रूड करके सब्सट्रैक्ट करेंगे, सब्सट्रैक्ट कर दिया। अब ये चारों तरफ कर रहा हूँ। यहाँ मैं सभी ये स्लॉट जो है चारों कॉर्नर पे देने जा रहा हूँ। तो मिरर फीचर्स पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं मिरर फीचर्स लिया और प्लेन में मैं ये प्लेन सेलेक्ट कर लिया, ये अपोजिट साइड में आ गया। सेम इसी तरह मुझे अगले आ, दूसरे मॉडल में भी देना है यहाँ सामने, तो चलिए हम देते हैं। यहाँ पे मिरर फेस यूज करते हैं और यह मैंने इस साइड और अपोजिट साइड का दोनों का ले लिया मैंने, क्योंकि यूनाइट मैंने किया है, यूनाइट बड़ी किया है। एक कमांड इसके ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ये यूनाइट किया हूँ, जिसके कारण मेरा मिरर फीचर्स नहीं लिया है। यहाँ चारों कॉर्नर पे आपको रेडियस लगाना है दोनों दोनों स्लॉट में फाउंडेशन के। तो यहाँ रेडियस जो होगा वो मैं टेन का लगा रहा हूँ। ओके, यहाँ देख सकते हैं टेन का मैंने रेडियस लगा दिया। यहाँ एक प्लेन मैं दे रहा हूँ 140 का, सेंटर से हाइट जो होगा डिस्टेंस पे दे रहा हूँ, सेंटर पॉइंट से 140 का एबव में दे रहा हूँ। देने के बाद यहाँ पे एक और मैं प्लेन दे रहा हूँ और वो देख रहा हूँ कि है कहाँ पे वो प्लेन। तो ये प्लेन मैं दे रहा हूँ, मैं एक प्लेन और दे रहा हूँ जो डिस्टेंस पे दूंगा। इस फेस से मैं डिस्टेंस पे दूंगा 31.5 बाई टू। तो ये मेरा जो होगा 31.5 बाई टू ये प्लेन होगा, कहाँ का, अंदर का। और इस प्लेन को हम हाइड कर दे रहे हैं, इस प्लेन को हाइड कर दिया। ये मेरा स्केच ड्रॉ हो गया। अब इस स्केच को मैं फिनिश कर रहा हूँ और फिनिश करने के बाद यहाँ पे मुझे एक और प्लेन सेलेक्ट करना है। ये प्लेन होगा पॉइंट ऑन कर्व और इस पे मुझे एक रेडियस, तो आप देख सकते हैं यहाँ रेडियस कमांड यूज किया और मैं यहाँ पे 0.5 का रेडियस पहले स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जितने भी सिलेक्ट है येलो कलर का, वहाँ पे 0.5 का मैंने रेडियस दिया है। ये मेरा रेडियस देने के बाद ये कंडीशन। अब मुझे वन का रेडियस देखिए, वन का रेडियस कहाँ कहाँ मैं दे रहा हूँ। वन का रेडियस देखिए, यहाँ पे जितना भी एक्सटर्नल एरिया है वहाँ पे मैंने वन का रेडियस दिया है। यहाँ इंटरनल साइड में 1.5 का मैंने रेडियस दे दिया है इंटरनल साइड में। सो, इस प्रकार आप रेडियस दे सकते हैं। थैंक यू. इस प्रकार आप रेडियस दे सकते हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जितने भी रेडियस हमने दिया है, अगर आप छूट गया है तो यहाँ पे आप रेडियस दे सकते हैं।
सो थैंक यू. यदि हमारे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसका ड्राफ्टिंग पार्ट भी आपको मिल सके अच्छे से, कैसे इसमें वेल्डिंग होती है, कैसे जॉइंट होती है, असेंबली होती है, सभी के सभी आपको डिटेल मिलेंगे। यदि आप इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।